नमस्तार में साक्षी स्कुरा आप लेकर लिए एरियल न्यूस राहुलत्रपादी आज कल हर जगे चाय हुए हैं राहुलत्रपादी एक ऐसा नाम है जो साल के कुछ हफतों में सब के जुमान पे रहते हैं यानि कि उनकी एक अलग पहचान ही बन जाती हैं अब साल का वही हफता चल रहा है जब राहुलत्रपादी सब की बहा बहाई लूट रहे हैं आपको बता दें कि साल के कुछ हफते तो राहुलत्रपादी ऐसा कमान करते हैं कि हर कही चाय रहते हैं उसके बाद वो कहा रहते हैं इसका किसी को खबर नहीं होती अब हर किसी की जवान पर सिख्ट यही नाम है कि राहुर्टिपाटी को इंडिया तीम में डेब्यू कराया जाए आई ये जानते हैं कि लोग ऐसा क्यों कह रही है 17 मैं की रात को मुंबई इंडियन्स के खिलाब खेले के मुकाबले में सन राइज़र सेद्राबाद के बल्लेवाच रामिर्टिपाटी में सीजन का तीसरा अद शतक जड़ा है ये मुकाबला मुंबई के बान खेले स्टेडियम में खेला जा रहा है उन्होंने मयंक मार्कटी की गैण पर अपना अज़शटक पूरा किया आपको बता दे कि रावाटर पार्टी ने 32 गैणों में अपना तीसा अज़शटक पूरा किया है उनकी ये अर्ड शतक किया पारी देखने के बाद फ्रेंज ने ट्विटर पर राहुल की जम कर तारीफ की है साथ ही उनके टीम इंडिया में भी शामिल करने की भी मांग की है आपको बता दें कि संड्राइजों सेद्रवाग के बलिवाच राहुल त्रिपादी का बल्ला इस सीजन आग बलतार नजर आ रहा है उन्होंने टीम के लिए कई शांदार पारियों खेली है वहीं मंगलवार की राग को खेले के मुकाबले में भी राहुल ने हैद्राबाद के लिए अर्ड शटक की पारी खेली उन्होंने अपना अर्शतक पूरा करने के लिए 32 गैदों का इस्तिमाल किया अपको बता दे कि ट्रिपाती ने हैद्रवाद की पारी के 14 वे ओवर में अपना ये शांदार अर्षटक जड़ा है ट्रिपाती ने मयंज मारकेदे की गैंड रे अपना इस सीजन का तीसरा अर्षटक जड़ा है आपको बता ले कि अर्शतक जटे ही राहुल अजे द्रिपार्थी ने अपना बल्ला उठा कर इस मुमेंट को सेलिब्रेट किया उनकी अर्शतक की अपारी देखने के बाद फैंस ने ट्विटर पर राहुल की जम कर तारिफ की है इसी के साथ आपको बता ले कि राहुल अजे द्रिपार्थी को आम तोर पर राहुल द्रिपार्थी के नाम से इचाना जाता है भाइ भाटे दाइवाग के बल्लेबाज हैं जो घरे लू इकिर्केट में महारास्ट के लिए खेलते हैं और आइप्यान में कॉलकरता नाइट राइडर्स के लिए खेलते हैं 22 दिसंबर 2012 को इन्होंने बरोदा के खिलाफ प्रतम श्रीली में डेबू किया रावल टिपार्थी को राइजिंग पूने सुपर जॉइन ने 2017 के आईपेल केरी 10 लाफ रुपे में खरीता था उन्होंने 11 अप्रेल 2017 को दिली डेयर डेबिस के खिलाफ अपना आईपेल देडू किया था अगले साल राजिस्तान रुपे ने उन्हें 3.4 करोड की बड़ी रखम में खरीदा था 2017 में भी वह राजिस्तान रुइस के लिए खेले लेकिन 2020 के आईपेल में उन्हें कॉलकाता नाइप रुपे में साट लाफ रुपे में खरीदा था तब से बहा कॉलकाता नाइप रुईर्स के लिए ही खिलते हैं अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि राहुल तिपाथी इंडिया टीम में कब डेब्यू करते हैं आज की खास के बन मैं बस इतना ही देश दुनिया से जोड़ी ख़बरों के लिए देखते रहे ये एडिया निमस